एक सवाल और है कि आपको क्या लग रहा है कि क्या ये जो उपद्रव हुआ, जो आगजनी हुई, क्या ये प्री-प्लांड था किसी तरह से?
हाँ, monu manesar भी हैं और भी इसी तरह के लोग हैं जिन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को उकसाने का काम, लोगों को में जो है नफरत का वो करने के लिए काम करने में उनमें इस तरह के संदेश दिए। हमारे नागरिकों ने हमेशा उसमें पहल करके उसको दिखाया।
तो इसमें आप मानते हैं कि सरकार का भी कहीं ना कहीं फेलियर रहा है?
बिल्कुल सरकार का अपना है फेलियर है, पुलिस प्रशासन का पूरी तरीके से फेलियर है, कानून व्यवस्था जो है चौपट लगी, किसी तरीके का जो था, जो जिम्मेदारी थी वो जिम्मेदारी नहीं निभा पाई।
तो अब इस तरह की जो जैसे आगजनी हम सुन रहे हैं, इस तरह की हिंसात्मक खबरें जो लगातार दो समुदायों के बीच से मेवात से काफी समय से सामने आ रही हैं, इसमें एक पक्ष पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? चाहे वो मैं monu manesar का जिक्र करूं या कल जिस तरीके के बयान हुए चाहे मैं उनका जिक्र करूं, तो क्यों लग रहा है, क्यों टारगेट किया जा रहा है मेवात को या इस पूरे क्षेत्र को?
मैं बस यही तो ये बस ये है। अब कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ कि सरकार की जो इसमें कानून व्यवस्था की जिम्मेवारी के बजाय अन्य जो हैं उसमें उनकी प्राथमिकताएं हो सकती हैं।
नमस्कार, राम राम। हरियाणा तक देख रहे हैं आप और सोनिया मेरा नाम है। इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं कांग्रेस विधायक aftab ahmad। अब आफ्ताब साहब, मेवात में अभी जो हुआ वो ये जो गांव देहात के लोग हैं हरियाणा के, चाहे वो कहीं के भी बाशिंदे हों, उनका यही कहना कि आजादी के बाद इस तरह की तस्वीरें देखना बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है ये। और इस तरह की जो यात्रा हुई वो यात्रा लगातार होती रहती है, लेकिन अब की बार ऐसा क्या हुआ, अब की बार ऐसा बवाल क्यों हुआ, तो ये तमाम सवाल पूछे जा रहे हैं। इस पर आपका क्या कहना है?
मैं कहूँगा इसमें कोई दोहराए नहीं कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना, बहुत ही दुखद घटना और अत्यंत दिल को झकझोरने वाली घटना ये हुई है।
जी।
और इसमें जो है यात्राएं पहले भी निकलती रही और ये इलाका अपने भाईचारे के लिए हमेशा से जाना गया है। लेकिन मैं समझता हूं कि चीजों को इस तरीके से उकसाया गया, इस तरीके से एक षड्यंत्र बनाया गया जिससे कि लोगों को यहाँ समाज में जो है लोगों में टकराव पैदा हो और उस टकराव को जो पुलिस प्रशासन है उसको किसी ना रोकने की स्थिति में था ना कुछ, और उन्होंने इस जो है स्थिति को खराब होने का पूरा करा। आज मैं आपके माध्यम से सभी से हाथ जोड़ के यही दरखास्त करूंगा कि अमन और चैन बनाए रखें, शांति बनाए रखें, अफवाहों पे, झूठ पे, किसी चीज पे ना लगे और एक दूसरे से मिलके इलाके में शांति बहाल करें, विश्वास कायम करें। और हम मिलजुल के रहते आए हैं और आगे भी मिलजुल के हमें रहना है। यही संदेश मैं आपके माध्यम से अपनी लोगों को, अपने सभी साथियों को।
सर, एक सवाल और है कि आपको क्या लग रहा है कि क्या ये जो उपद्रव हुआ, जो आगजनी हुई, क्या ये प्री-प्लांड था किसी तरह से?
बिल्कुल, मैं अब जो जैसे जैसे खुलती आ रही हैं, हमारे आगाह करने के बावजूद भी जो इनको जो है इजाजत देना, इनको करने देना और इस तरह का सोशल मीडिया पे माहौल बनने देना, वो अपने आप में इस तरीके से संकेत देता है कि कहीं ना कहीं इसमें सुनियोजित जो है वो तरीका जो है, सुनियोजित जो है एंगल जरूर है।
तो इसमें monu manesar की वहां उपस्थिति को लेकर विरोध जो है वो शुरू हुआ।
हाँ, monu manesar भी हैं और भी इसी तरह के लोग हैं जिन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को उकसाने का काम, लोगों को में जो है नफरत का वो करने के लिए काम करने में उनमें इस तरह के संदेश दिए, जिसकी वजह से इन चीजों को यहाँ जो है यात्रा पहले भी निकलती रही है, पूरी शांतिप्रिय तरीके से निकलती रही, कभी किसी तरह का कोई विवाद नहीं हुआ। लेकिन अब जो है इस चीज का लगता है कि किसी तरीके से कोई ना कोई इसमें शरारत जो है वो उसको लेके इस तरह का जो है ये जो माहौल जो है बनाया गया और उसका जो है आज अंजाम जो है हमारा इलाका झेल रहा है।
तो अमन शांति दोबारा इस इलाके में आ सकने की संभावना क्या आपको लगता है कि वो होगी या रहेगी?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, इस इलाके ने पहले भी बहुत सी ऐसी परिस्थितियां जो दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियां हैं उनसे गुजरा है, लेकिन हमेशा उससे ऊपर बढ़ के आपसी सौहार्द भाईचारे को कायम रखने में आम जनमानस ने, आम यहाँ के जो है हमारे नागरिकों ने हमेशा उसमें पहल करके उसको दिखाया।
तो इसमें आप मानते हैं कि सरकार का भी कहीं ना कहीं फेलियर रहा है?
बिल्कुल सरकार का अपना है फेलियर है, पुलिस प्रशासन का पूरी तरीके से फेलियर है, कानून व्यवस्था जो है चौपट लगी, किसी तरीके का जो था, जो जिम्मेदारी थी वो जिम्मेदारी नहीं निभा पाई।
तो अब इस तरह की जो जैसे आगजनी हम सुन रहे हैं, इस तरह की हिंसात्मक खबरें जो लगातार दो समुदायों के बीच से मेवात से काफी समय से सामने आ रही हैं, इसमें एक पक्ष पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? चाहे वो मैं monu manesar का जिक्र करूं या कल जिस तरीके के बयान हुए चाहे मैं उनका जिक्र करूं।
मैं बस यही तो सवाल है जो इस सरकार को कटघरे में खड़े करते हैं और यही कार्रवाई जो है तो जो सारी संदेह जो है वो सरकार की तरफ हो।
तो क्यों लग रहा है, क्यों टारगेट किया जा रहा है मेवात को या इस पूरे क्षेत्र को?
बस ये है, आप कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ कि सरकार की जो इसमें कानून व्यवस्था की जिम्मेवारी के बजाय अन्य जो हैं उसमें उनकी प्राथमिकताएं हो सकती हैं, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे इलाके में इस तरीके का माहौल बनाने की हो।
लेकिन क्या इस इलाके में इस तरीके के माहौल से कुछ राजनीतिक फायदा हो सकता है?
अब ये तो जो करवाने वाले हैं उनको उनसे सवाल कीजिए।
जी।
इस इलाके ने हाँ पहले हमेशा जो है इस तरीके का कभी माहौल इस तरह का नहीं देखा।
लेकिन क्या इस माहौल से उभरने या हालात सामान्य होने की परिस्थिति में है ये क्षेत्र?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हमें उम्मीद करनी चाहिए, हम बिल्कुल उम्मीद करते हैं कि लोग जो है इस हालात से और इस जो दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं और जो परिस्थिति गुजर रहे हैं उससे उभर के भाईचारा, आपसी सौहार्द जो है कायम करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब बातचीत के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।